बिहार विधानसभा चुनाव में अब लोजपा से अलग लड़ने से बीजेपी की बेचैनी बढ़ती जा रही है। पहले ये लड़ाई सिर्फ चिराग पासवान की तरफ से थी, लेकिन अब NDA भी जमकर चिराग पासवान पर हमलावर हो रही है। नमस्कार, मेरा नाम निशा ओझा है और आप DTW 24 news देख रहे हैं। सुशील मोदी ने अभी कुछ वक्त पहले ही चिराग पासवान को वोट कटवा कहा था, जिसके बाद चिराग पासवान की प्रतिक्रिया भी आ गई। उन्होंने कहा कि अगर हम वोट कटवा हैं तो फिर हमें 2014 से साथ क्यों रखा। अब इस मैदान में अमित शाह भी आ गए हैं। अमित शाह ने कहा कि बिहार चुनाव में गठबंधन से अलग होने का फैसला चिराग पासवान ने खुद लिया था। अमित शाह ने यह भी कहा कि बीजेपी ने चिराग पासवान को बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन चिराग नहीं माने। चिराग पासवान लगातार नीतीश कुमार पर बयान दे रहे थे, उनकी नीतियों पर सवाल उठा रहे थे, इससे बात बिगड़ी। बीजेपी ने चिराग को समझाने की कोशिश की, लेकिन चिराग नहीं माने। इसके कारण ही बिहार में NDA का स्वरूप बदला है। अमित शाह ने आगे कहा कि बीजेपी बिहार में नीतीश कुमार को ही मुख्यमंत्री बनाएगी। चुनाव में चाहे बीजेपी के कितनी ही सीट क्यों ना आए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही बनेंगे। अमित शाह ने दावा किया कि नीतीश कुमार ने बिहार में बहुत काम किया है और उनके जितना काम अब तक बिहार में किसी ने नहीं किया। आपको बता दें कि हर रैली और हर दौरे में बीजेपी 15 साल बनाम 15 साल का राग लगातार अलाप रही है और ये बता रही है कि 15 साल सुशासन की सरकार जो है उन्होंने काम किया है और जो जंगल राज था उसमें बिहार सिर्फ बर्बाद हुआ है। चिराग पासवान पर कल से लेकर आज तक दिल्ली में बैठे बीजेपी के नेताओं ने ताबड़तोड़ हमला किया है। शुक्रवार को केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने भी चिराग पासवान को वोट कटवा करार दिया था। आज अमित शाह भी मैदान में उतरे। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि ये लड़ाई कहाँ जाकर रुकती है, लेकिन अब ये लड़ाई खुलेआम हो गई है। चिराग पासवान का अमित शाह के बयान के बाद उनका क्या प्रतिक्रिया आता है ये भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि चिराग पासवान हमेशा से ही नीतीश कुमार पर हमलावर थे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी के लिए वो हमेशा से ही अपने प्रेम को दिखाते रहे हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान भी उन्होंने ये कहा था कि वो नरेंद्र मोदी के हनुमान हैं। चिराग पासवान हमेशा से ही प्रधानमंत्री मोदी के लिए अपना प्यार दिखाते आए हैं, उनको प्रेरणा स्रोत बताते आए हैं। दरअसल चिराग पासवान की रणनीति के तहत अपने उम्मीदवारों के चुनाव में उतारा है और बीजेपी के सूत्रों के मुताबिक कई सीटों पर चिराग पासवान की पार्टी बीजेपी के खिलाफ लड़ रही है। अब ये लड़ाई कहां जाकर रुकती है ये बिहार चुनाव के बाद क्लियर हो जाएगा। बहरहाल इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर अब तक आपने हमारे पेज को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिए और यूट्यूब पे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।